नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करो और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। यहाँ पर आपका सबसे पहला प्रश्न यही है कि यहाँ पर आप आईएएस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इसमें सफलता मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आईएएस या टॉप पोजीशन जैसे या अथॉरिटिकल वर्क जैसे जब भी कोई भी क्वेश्चन आता है या प्रिपरेशन की जैसे बात अगर हम करें तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है कि माइंड लाइन स्ट्रेट होना चाहिए और आपके हथेली में ये अवेलेबल है तो 90% चांसेस है आपके क्लियर होने के। क्यों ऐसा कहा जाता है? क्योंकि स्ट्रेट माइंड लाइन बहुत ही logical, analytical and deep thinking capability को इंडिकेट करती है। इस कंडीशन में आप जैसे जातकों का जो सेंस ऑफ ह्यूमर होता है या जो स्टेट ऑफ माइंड होता है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, डेडिकेटेड और एक प्रकार से स्ट्रॉन्ग पाया जाता है। इसीलिए आप जैसे जातकों की मेमोरी भी शार्प होती है, सीखने समझने, बातों को याद रखने की योग्यता अच्छी होती है, क्योंकि जो ग्रेस्पिंग स्किल्स है वो अच्छी पाई जाती है। तो जितने भी लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक कर पाते हैं उन सबका माइंड लाइन तकरीबन स्ट्रेट होता है, क्योंकि इंस्टेंट चीज़ों को याद करना और बहुत बड़े अमाउंट में जहाँ पे कंपटीशन है वहाँ पर निकलना सिर्फ स्ट्रेट माइंड लाइन लो, लो वाले लोगों की ही बात उसमें होती है। Straight mind line outer Mars से डायरेक्ट कनेक्ट करता है, तो ये क्या करता है कि कंपटीशन में विजय प्राप्त कराने के लिए मेंटेलिटी बहुत स्ट्रांग कर देता है, या मेंटेलिटी ही या ज्ञान ही वैसा रखता है कि कंपटीशन, कंपटीशन क्रैक कर सके। तो स्ट्रेट माइंड लाइन छोटी से छोटी, पुराने से पुरानी बातों को याद रखने में सक्षम होता है। तो अगर ये अच्छा है, स्ट्रेट है, तो पूरे के पूरे चांसेस होते हैं आपके जो है निकलने के। यहाँ पर अगर हम देखें जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग, तो जुपिटर माउंट की स्थिति भी सामान्य है। और अगर हम सूर्य के क्षेत्र की बात करें जो गवर्नमेंट को डायरेक्ट डिनोट करते हैं, तो यहाँ पर एक चीज़ ये दिख रही है कि सूर्य की रेखा मजबूत है, प्लस एक हल्का सा स्क्वायर का साइन भी बिल्ड होता दिखाई दे रहा है। तो सूर्य की रेखा जब भी मजबूत होती है, भले उसको कोई भी रेखा काटे, लेकिन ऐसे जातक बहुत ज़्यादा ही हार्डवर्क अपने लाइफ में कर पाते हैं और हार्डवर्क के द्वारा सफल हो पाते हैं। और इन केस अगर ये रेक्टेंगल स्क्वायर कुछ भी फ्यूचर में कंप्लीट हो गया तो टॉप पोजीशन अथॉरिटी या इतना पैसा या इतना बड़ा वर्क या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके हाथ में या पावर पोजीशन आएगा कि आपके ख़ानदान में किसी को ना मिला हो, इतना बड़ा हो जाएगा। तो इसके लिए उतनी मेहनत, उतनी लगन या उतना डेडिकेशन रखना ज़रूरी है। और अभी के समय में ये हो रहा है कि आइलैंड का फॉर्मेशन माइंड लाइन पे अवेलेबल है, तो इसका तात्पर्य ये निकल के आता है ये आइलैंड हो देता है मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर या एनजाइटी। तो यहाँ पर आप एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें कि आप खाली मत बैठेगा, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखना, एक्सट्रोवर्ट होना, थोड़ा बाहरी जो एनवायरनमेंट है उनसे कनेक्ट करना, अपने आप को समय और अपने काम को ज़्यादा समय देना, आपको किसी भी प्रकार का मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर, एनजाइटी जैसी चीज़ों से दूर रखेगा। और क्रॉस का जो साइन यहाँ पर निर्मित हो रहा है, जो पिता ऐसे वैचारिक अनबन मतभेद देता है या फेलुअर जॉब में या अनसेटिस्फेक्शन जॉब में देता है या फिर बहुत मेहनत के बाद भी क्रेडिट जिसके कारण नहीं मिल पाता है, इसके लिए गायत्री मंत्र का जाप करना बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। बस ये दो चीज़ का आप ध्यान रखें, कोई भी दिक्कत परेशानी आपको फिर जॉब के रिगार्डिंग या प्रिपरेशन के रिगार्डिंग नहीं आएगा। और करेक्ट जो यहाँ पर आपका जो luck line है वो स्ट्रांगली बिहेव कर पा रहा है और बहुत अच्छे अभी प्रोग्रेस लाइन निकलना धीरे धीरे शुरू भी हो रहा है लाइफ लाइन से, तो आप थोड़ा हार्ड वर्क करिए। थर्टी फोर के इस तक कन्फर्मली आपको पोजीशन अथॉरिटी या सक्सेस डेफिनेटली मिल जाएगा। दूसरी बात करें मैरिड लाइफ के बारे में कि कैसे रहेगी, तो बहुत अच्छी रहेगी। जब भी लाइफ लाइन के पैरेलल इतनी ज़्यादा गहरी सपोर्टिव लाइन चलती है तो स्पाउस बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड, ऑनेस्ट या लक्की साबित होते हैं। तो उनके आने से जितने भी ऑब्स्टिकल, ट्रबल या डिफ़िकल्टीज आना होता है वो ख़त्म होता है। तो जैसे यहाँ भी एग्जांपल में देख सकते कितनी सारी रेखा आ रही हैं जो unnecessarily stresses, unnecessarily fear, doubts, restrictions life में लाती है, लेकिन ऐसी सपोर्टिव लाइन हो तो दिक्कत आने के पहले ही टल जाती है। और इन केस अगर स्पाउस का भी सपोर्ट ना मिले तो दूसरों का, स्ट्रेंजर का भी मिल जाएगा। इतनी ये स्ट्रॉन्ग साइन होती है क्योंकि ये देवदूत रेखा होती है। जुपिटर और शुक्र दोनों की स्थिति ठीक है, बस हाँ आप थोड़ा जो है ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से बचिएगा। किसी भी प्रकार के गॉसिप से या जजमेंट से या अजम्पशन बेफिजूल का करने से बचिएगा, क्योंकि शुक्र पर इतनी आड़ी रेखा डिस्टर्ब करने लगती है फैमिली रिलेशंस को या पर्सनल मैरिड लाइफ रिलेशंस को डाउट्स के कारण या अननेसेसरीली थॉट्स के कारण। इसलिए जो व्यक्ति जैसा उसको वैसे ही एक्सेप्ट करें, नेगेटिव थॉट्स ना रखें, अपने आप को बहुत कूल काम रखें, तो शुक्र भी आपका अच्छा होगा, तो पीस, हैप्पीनेस एंड प्लेजर की सारी फुलफिलमेंट हो पाएगी। तो लग्जरीज, कंफर्ट और बढ़ना और ज़्यादा married life stable and successful आपका फिर हो पाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। फ्यूचर के रिगार्डिंग जहाँ तक बात करें तो देखिए mercury line भी बहुत एक्टिव हो रहा है। mercury line पैसा भी देता है और गुड लर्निंग भी देता है, और माइंड लाइन भी बहुत स्मूथली रन हो रहा है, और luck line की स्थिति ऐसी कि रुक रही है लेकिन कंटिन्यू हो रही है। तो अगर आप बड़ा कोई डिसीज़न अभी लेते हैं और उसके ऊपर काम करते हैं तो देखिए फ्यूचर आपका डेफिनेटली बहुत सिक्योर हो जाएगा। और अगर आप किसी भी बेफिजूल की बातों में पड़ते हैं या फिर मेहनत नहीं कर पाते हैं या फिर टाल देते हैं अपने ड्रीम डिज़ायर को, तो जितना सोचा है फिर वो कहीं ना कहीं नहीं हो पाएगा। तो इसलिए अभी ही समय है कि आप अपना बेस मजबूत कर लीजिए, हाथ धो करके अपने ड्रीम डिज़ायर के पीछे लग जाइए, क्योंकि आप जैसे ये करेंगे वैसे आपकी luck line और स्ट्रॉन्ग होगी, सूर्य और पॉजिटिव होगा, जुपिटर और डेवलप्ड होगा, माइंड लाइन तो वैसे प्रिपेयर है ही, लेकिन ये जितने भी स्ट्रगल, स्ट्रेसेस, ऑब्स्टिकल लाइन है, ये सब के सब खत्म होता within the couple of month आपको देखने को मिल जाएगा। लाइफ में मनी भी आपके जो है बहुत अच्छा रहने वाला रहेगा, क्योंकि प्योर हथेली में आपके मनी ट्रायंगल का फॉर्मेशन बना हुआ है, तो इस कंडीशन में से कहते हैं धन भंडार और पैसा आता है, रुकता है, सदुपयोग भी होता है। फ्यूचर भी बहुत अच्छा है, बहुत अपॉर्चुनिटी लेकर के आएगा, सारे ख्वाब पूरे होंगे, लेकिन बस यही है कि कंसिस्टेंसी, फोकस, कंटिन्यूटी, डेडिकेशन आपको अपने अंदर रखना बहुत ज़रूरी है। आपका लिटिल फिंगर बहुत शॉर्ट है तो आपके अंदर शर्मिलापन भी है, कंटिन्यू कोई काम नहीं कर पाते हैं और इस कंडीशन में कमिटमेंट बिना सोचे समझे नहीं करना चाहिए और कभी भी एक समय पर एक से ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये मैनेजमेंट या फाइनेंस मैनेजमेंट थोड़ा सा वीक देता है, यानी पैसा अधिक खर्च हो जाता है, बेफिजूल खर्ची हो जाती है, अनेकों काम हाथ में लेने के कारण कामों में रुकावट देरी आने लगता है, पंचुअलिटी डिसिप्लिन मेंटेन नहीं होता। तो सिर्फ एक समय पर एक ही काम करें ताकि हर काम में परफेक्शन एस्टेब्लिशमेंट रहे। धार्मिक रहें, हर दिन मंदिर विजिट हो सके तो करें। यह का चिन्ह आपको बहुत लक्की बनाएगा। आलीशान घर के सुख से लेकर के पीस, हैप्पीनेस, स्टेबिलिटी और जितने भी डिजायर, एम्बिशंस, गोल है सब आपको कंप्लीट करके देगा। और वहीं हम बात कर लें आपके लेफ्ट हैंड में, तो लेफ्ट हैंड में भी माइंड लाइन लॉन्ग है, तो सीखने समझने बातों को याद रखने की जो सक्षमता है बहुत अच्छी होती है और आउटर मार्स से कनेक्शन होने के कारण तमाम तरह के विपरीत परिस्थिति माहौल लोगों का सामना भी डट करके कर पाते हैं। अभी तक तो मेंटल स्टेबिलिटी नहीं आती दिख रही है, लेकिन हाँ थर्टी टू के बाद से मेंटल स्टेबिलिटी अच्छी है। सूर्य के ऊपर नीचे वी सिंबल का साइन जब त्रिशूल के जैसा साइन हो तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग माइंडसेट होता है करियर के रिगार्डिंग, क्योंकि बार बार माइंड डाइवर्ट होना, अलग अलग प्रकार की चीज़ों में हाथ आजमाना या इन्फ्लुएंस होने जैसे योग निर्मित होते हैं। एक बार जहाँ फोकस आपने अच्छा कर लिया तो वी सिंबल का साइन है कि पैसा ही पैसा रहेगा, पैसा दे करके अधिकतर काम कराएंगे और अथॉरिटी और पावर तो ऑटोमेटिकली हाथ में आना ही है। तो यहाँ पर लाइफ लाइन का भी फ्लो देखिए बहुत स्मूथ हो रहा है, तो लाइफ वैसे भी मक्खन रहेगी, बहुत कोई दिक्कत ऐसी रहने नहीं वाली है। जो दिक्कत थी तो थोड़ी बहुत बचपन में थी रुकावटें, लेकिन हेल्थ के रिगार्डिंग भी कोई दिक्कत नहीं है। मून luck line की अवेलेबिलिटी मन का सारा काम कराती है। बस आपके साथ यही बात होती है कि काम तो आपके मन का शुरू हो जाता है लेकिन प्रॉपर एंडिंग नहीं हो पाता है। इसीलिए आप जो कंसिस्टेंसी, कंटिन्यूटी, एक समय पर एक काम करेंगे उससे ये सारी चीज़ों में सुधार होगा, तो हर काम से फिर संतुष्टि भी मिलना शुरू हो जाएगा। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ ये सारी जानकारी आपके बहुत काम आए। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।